Israel से जंग में कूदा ईरान। ईरान के Israel पर ताबड़तोड़ हवाई हमले से मिडिल ईस्ट में तनाव चरम पर पहुंच गया है। ईरान की ओर से 1 अक्टूबर की रात को 180 से ज्यादा रॉकेटों और मिसाइलों से हमला हुआ। ईरान के हमलों से भड़के इजरायली PM ने कहा कि Tehran को भारी कीमत चुकानी होगी। मिडिल ईस्ट में जारी तनाव के बीच ईरान के सीधे युद्ध में कूदने से हालात बिगड़ने की आशंका है। ईरानी हमलों के बीच G7 देशों ने दोनों मुल्कों में तनाव कम करने के लिए आपात बैठक बुलाई। अमेरिका ने Israel को चेताया। G7 meeting में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने साफ कहा कि वॉशिंगटन Israel के साथ खड़ा है। अगर ईरान के न्यूक्लियर साइट्स पर हमला हुआ तो अमेरिका Israel का साथ नहीं देगा। अमेरिकी चेतावनी से Israel का ईरान के न्यूक्लियर साइट पर हमला करने का इरादा ठंडा पड़ सकता है। अमेरिका ने Israel से ईरान के हवाई हमलों का उसी भाषा में कड़ा जवाब देने की बात कही। अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन ने Israel पर ईरान के ताबड़तोड़ हमलों को पहले अप्रभावी बताया था। बाइडेन ने कहा कि वो इजरायली PM Netanyahu के साथ बात करेंगे कि वो क्या करने जा रहे हैं।
Yes, look, I called a meeting of the G7 today. We're working on a joint statement that all of us agree on, from Japan to France to Germany to et cetera. And what we're doing in that regard is we're making it clear that there are things that have to be done. And it's obviously Iran has gone way out of, I mean, it's way off course. We're going to put together a joint statement. Hasn't been done yet. It'll be done before too long, probably by the time we land. And there's going to be some sanctions imposed on Iran. We'll be discussing with the Israelis what they're going to do, but all seven of us agree that they have a right to respond, but they should respond in proportion. Well, we've been talking to Bibi's people the whole time, and that's not necessarily to talk to Bibi. I'll probably be talking to him relatively soon, I guess. Thank you.
और प्रतिबंध झेलेगा ईरान। मिडिल ईस्ट के युद्ध को बढ़ाने के आरोप में अमेरिका ईरान पर और प्रतिबंध लगा सकता है।
Israel पर ईरान के हमलों से भड़के Netanyahu ने Tehran के हवाई हमलों का बदला लेने की कसम खाई। Netanyahu ने हमलों पर तुरंत प्रतिक्रिया देते हुए कहा था कि ईरान ने हमला कर बड़ी गलती कर दी है। ऐसा माना जा रहा है कि Israel ईरान के हमले का कड़ा जवाब देने की तैयारी कर रहा है। दावा तो ये भी है कि Israel ईरान के न्यूक्लियर पावर प्लांट पर जोरदार हमला करने की तैयारी में है। ऐसे में अमेरिकी राष्ट्रपति ने Israel को न्यूक्लियर साइट पर हमला करने से बचने की सलाह दी है।